पंद्रह अगस्त स्वतंत्रता दिवस, स्वातंत्र्य दिन हिंदी भाषण। आज तिरंगा लहराता है अपनी पूरी शान से, हमें मिली आज़ादी वीर शहीदों के बलिदान से। आज़ादी के लिए हमारी लंबी चली लड़ाई थी, लाखों लोगों ने प्राणों से कीमत बड़ी चुकाई थी। नमस्कार दोस्तों, आज हम सब अपने देश भारत का स्वतंत्रता दिवस मनाने के लिए एकत्रित हुए हैं और स्वतंत्रता के इस पावन अवसर पर मैं आप सभी से विनम्रता पूर्वक विनती करता हूँ कि जो चार शब्द मैं आप सभी से कहने जा रहा हूँ उन्हें शांति से सुने। आज 15 अगस्त भारतीय स्वतंत्रता दिवस हम सभी के लिए एक खुशी और गर्व का दिन है। सबसे पहले आप सभी दोस्तों को भारतीय स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। साथियों, 15 अगस्त 1947 को हमारा भारत देश अंग्रेज़ों की गुलामी से आज़ाद हुआ था। अंग्रेज़ों ने हमारे देश पर लगभग डेढ़ सौ वर्षों तक शासन किया। अंग्रेज़ों ने हमारे देश के लोगों पर अत्याचार किया, भारतीयों के साथ गुलामों जैसा व्यवहार किया। महात्मा गांधी, लोकमान्य तिलक, लाला लाजपत राय, भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद जैसे कई नेताओं और क्रांतिकारियों ने हमारे देश को आज़ादी दिलाने के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी। अंग्रेज़ों में खिलाफ कई विरोध और विद्रोह हुए, कई क्रांतिकारी जेल गए, कई मुस्कुराते हुए फांसी पर चढ़ गए, तब जाकर हमें आज़ादी मिली। इन सभी महान नेताओं और क्रांतिकारियों को मेरा सलाम। हमारा स्वतंत्रता दिवस पूरे देश में उत्साह और हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। सभी स्कूल, हाई स्कूल, कॉलेज, सरकारी कार्यालयों में झंडे फहराए जाते हैं। पूरे देश में जुलूस निकाले जाते हैं, विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। आज़ादी मिलने के बाद हमारे देश भारत ने आज सभी क्षेत्रों में अच्छी प्रगति की है, सफलता के बड़े शिखर पर पहुँचे हैं। लेकिन अभी भी हमारे देश में गरीबी, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार, जातीयवाद जैसे कई समस्याएं हैं। हमें इन सभी समस्याओं को दूर करना है और एक आदर्श भारत का निर्माण करना है। हम स्वतंत्र भारत में पैदा हुए हैं और भारत को स्वतंत्र रखना हम सभी का कर्तव्य है और इसके लिए हम सभी को मिलकर काम करना चाहिए। उसके लिए 15 अगस्त को पवित्र पर्व के रूप में मनाया जाना चाहिए।
देश से मुझे कुछ देने की अपेक्षा करने के बजाय हमें यह सोचना चाहिए कि मैं अपने देश के लिए क्या कर सकता हूँ। हमें देश के लिए अपने प्राणों की आहुति देने के लिए तैयार रहना चाहिए। अंत में बस इतना ही कहना चाहता हूँ, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा, सदा शक्ति बरसाने वाला, प्रेम सुधा सरसाने वाला, वीरों को हर्षाने वाला, मातृभूमि का तन मन सारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा। जय हिंद, जय भारत।